इंफॉर्मेशन फंक्शन कैटेगरी सीरीज में आज बात is odd, is even, islogical और isformula function की। तो इन चार फंक्शन से आप लोगों को मुखातिब कराता हूं, आगे चलता हूं एग्जांपल के जरिए इसको पहले समझते हैं, इसके कॉन्सेप्ट को, इसके यूजेज को भी देखते हैं।
सब्सक्राइब कीजिए innozant चैनल को और बेल आइकन को दबाइए Excel और करियर मोटिवेशन वीडियोस देखने के लिए।
तो सबसे पहले बात फंक्शन इंफॉर्मेशन सीरीज के इज इवन और इज ऑड की। तो पहले बात करता हूं इज इवन। अब मेरे पास ये डेटा सेट है और मैं ये जानना चाहता हूं कि ये जो नंबर्स हैं इसमें से कौन-कौन से नंबर इवन नंबर हैं और कौन-कौन से नंबर ऑड नंबर हैं। तो पहले मैं जानना चाहता हूं इसमें से कौन-कौन से नंबर इवन नंबर हैं। मुझे शायद ये बताने की जरूरत नहीं है कि इवन नंबर कौन से होते हैं और ऑड नंबर कौन से होते हैं। तो इवन नंबर जो कि किसी डिवीजर से डिवाइड होने के बाद उसमें कोई भी रिमाइंडर नहीं बचता है वो इवन कहलाएगा, और जिसमें रिमाइंडर बचेगा वो ऑड कहलाएगा। ये आप लोग भली भांति जानते हैं। यहां पे मैं पास कर रहा हूं इक्वल टू फंक्शन जिसका नाम है इज इवन, इज इवन, ठीक है। और आप नंबर पास करो, आपको ये बताएगा कि क्या ये इवन नंबर है या ये इवन नंबर नहीं है। एंटर प्रेस, ये इवन नंबर नहीं है। वन तो इवन नहीं है ना, वन इवन नहीं है, टू इवन है, ट्रू बताया, फोर इवन है, ट्रू बताया, और सिक्स इवन है, ट्रू बताया। उसी तरीके से ऑड के केस में अगर मैं पास करूं तो यहां पे मैं पास करूंगा इक्वल टू इज ऑड और ये नंबर पास करूंगा तो ये मुझे बताएगा क्या ये नंबर ऑड है या नहीं है। वन बिल्कुल बात सही है, ऑड है, ठीक है। टू ऑड नहीं होगा, वहां फॉल्स दिखाना चाहिए, और थ्री ट्रू दिखाना चाहिए, और फाइव को ट्रू दिखाना चाहिए, उसके अलावा सबके सब फॉल्स है इज ऑड के केस में। तो इस तरीके से हम जान सकते हैं कि कौन सा नंबर इसमें से इवन है, कौन सा नंबर ऑड है। बेनिफिट क्या है, तो बेनिफिट के लिए एक एग्जांपल कराने की कोशिश करता हूं मैं। यहाँ पे एक डेटा बना लेते हैं। यहाँ पे इतने दूर के एरिया को सेलेक्ट कर लिया हमने और यहाँ पे पास कर दिया इक्वल टू रैंड बिटवीन हजार से दो हजार के बीच की वैल्यू, रैंडम वैल्यू उठा के ले आते हैं, ठीक है। कंट्रोल एंटर प्रेस किया आपने, सारे रैंडम वैल्यू आपके सामने, कॉपी किया, पेस्ट स्पेशल में जाके वैल्यू बना दिया, सबके सब वैल्यू बन चुके हैं। अब इसमें से मैं पहले बात करता हूं इवन नंबर की और फिर बात करूंगा ऑड नंबर की। ये पहले जान लेते हैं। इसमें से इवन नंबर इस बार जानना नहीं है, जानने के लिए तो अब ऑलरेडी हम एग्जांपल कर चुके हैं कि कौन सा इवन है कौन सा ऑड है, उसने बता दिया कि भाई ये इवन है ये ऑड है। अब मुझे इसमें से नंबर को निकालना है कि इसमें से जितने भी इवन नंबर हैं उसको अलग कर दिया जाए और जितने ऑड नंबर हैं उसको अलग कर दिया जाए। क्यों? चलो एक काम करते हैं, इसको डेटा मत समझिए आप लोग, ये आप लोग दिल्ली का रूल समझिए, ऑड नंबर वाली गाड़ी चलेगी या इवन नंबर की गाड़ी चलेगी। तो कौन से दिन ऑड नंबर की चलेगी, कौन से इवन नंबर की गाड़ी चलेगी, वो डेट डिसाइड कर लेंगे। पहले इसमें से ऑड और इवन नंबर तो निकालें। इसमें से इवन नंबर निकालने के लिए हम यहाँ पे पास कर रहे हैं इक्वल टू इफ, यदि इज इवन, यदि ये नंबर इवन हो, ये वाला, और ये बात सही हो, वैल्यू इफ ट्रू, अगर ये बात सही है मतलब वो इवन नंबर है, तो क्या करना चाहिए, इफ वैल्यू ट्रू तो तो यही ले आओ। अगर इवन नंबर है तो इवन नंबर ही तो हमें चाहिए वहां पे, तो इवन नंबर को उठा के लेके आओ, कॉमा नहीं तो अगर उसमें इवन नंबर नहीं उसको मिला तो वहां पे क्या कर दो, नल। ठीक है जी, एंटर। यहां पे अब मेरे सामने इवन नंबर निकाल दिया और जहां जहां उसको इवन नंबर नहीं मिला है वहां वहां उसने नल कर दिया। सेम कहानी ऑड के केस में भी कर लेते हैं, equal to if is odd, ये रहा नंबर है ना, और ब्रैकेट बंद, और ये बात सही है तो यही है, नहीं है तो नल है। ऐसे तो जहां जहां ऑड होगा वहां वहां वो वैल्यू निकाल लिया, और जहां जहां ऑड नहीं होगा वहां वहां वो वैल्यू नहीं ले आया। ठीक है, उसके बाद अगला काम क्या करेंगे, ये जो आपने इवन नंबर निकाला इसको कॉपी कर लीजिए और अलग से एक जगह इसको रख देते हैं। यहां पे कंट्रोल ऑल्ट वी और यहां से वैल्यू बना के इसे पेस्ट, पहला काम कर लिया आपने। उसी तरीके से इसको कॉपी किया आपने, यहां पे गए और यहां पे कंट्रोल ऑल्ट वी, यहां पे आपने वैल्यू बना के पेस्ट कर दिया। ये आपका हो गया ऑड और ये हमारा है इवन। ठीक है जी, अब इस डेटा को सेलेक्ट किया जाए, कंट्रोल टी प्रेस किया जाए और यहां से इसको टेबल में कन्वर्ट कर दिया जाए। साथ के साथ यहां से आप क्या करें, ये नीचे आ जाएं और यहां से ये ब्लैंक वाले हैं ना जितने, ब्लैंक को हटा दो, तो ऑड नंबर उस मेन नंबर में से ऑड नंबर अलग और इवन नंबर भी अलग। ये हुआ हमारा बेनिफिट। इस ऑड और इवन सीरीज निकालना आसान हो गया इसके थ्रू। देखिए ओके प्रेस कीजिए, ये देखिए ये आपके रहे इवन भाई साहब और ये रहे आपके ऑड नंबर। इसमें से इतने इवन हो गया, इसमें से इतने ऑड नंबर को एक्सट्रैक्ट करके हमने निकाल लिया, ब्लैंक को हटा दिया। उसी तरीके से ये जो डेटा है मान के चलते हैं थोड़ी देर के लिए, इसको मान लेते हैं ये स्टूडेंट का रोल नंबर है और हम लोग चाहते हैं कि इक्वल टू इफ यदि इज इवन, अगर ये इवन नंबर है कौन सा इसमें से, तो ये जितने भी इवन नंबर वाले हैं उनको अलग सेक्शन में भेज दिया जाए या अलग ग्रुप में भेज दिया जाए या अलग टीम में भेज दिया जाए। ठीक है, तो उनको ये जितने भी इवन नंबर वाले हैं वो सारे के सारे हमारे ग्रुप ए के मेंबर हैं। नहीं तो, नहीं तो मतलब क्या हो गया ऑड नंबर, तो सारे के सारे मान के चलते हैं ग्रुप बी के मेंबर हो गए। इस तरीके से भी आप कर सकते हो कि भाई किस किस को कौन से ग्रुप में बांटना है वो आप इवन नंबर ऑड नंबर के जरिए आप निकाल सकते हैं। ये जो हमारा हो गया is even, is odd, is formula, is ref, इन सब का यूज आपको आगे चल के कुछ फंक्शन वी लुकअप सीरीज में भी देखने को मिलेगा। ठीक है, तो आपको मैंने अभी कॉन्सेप्ट सिखाया है कि इज इवन और इज ऑड का यूज कैसे करते हैं। उसी तरीके से इस एग्जांपल में देखिए यहां पे डेट रखा हुआ है। अब ये जानना चाहता हूं कि मैं यहां पे 2020 लिखा है और यहां पे 2019 लिखा है, मैं ये जानना चाहता हूं ये दोनों जो है क्या ये फॉर्मूला है या नहीं है। तो पहले तो चेक कर लेते हैं, इक्वल टू isformula के थ्रू हम लोग चेक कर पाएंगे कि ये फॉर्मूला है या नहीं है। बिल्कुल सही बात है, 2020 फॉर्मूला कैसे हो सकता है, वो तो नंबर है, लेकिन वहां फॉर्मूला होगा इसलिए वो फॉर्मूला दिखा रहा है। मतलब यहां ट्रू इसलिए आया क्योंकि जो 2020 को लेकर आया हूं ना मैं, वो देखिए किस हिसाब से लेकर आया हूं, कैसे चला के लेकर आया हूं, इक्वल टू ईयर पास कर दिया और ब्रैकेट के अंदर टुडे पास कर दिया, तो ये आपने फॉर्मूला पास किया ना, तो ये क्या बताएगा, ये बताएगा ना फॉर्मूला है। लेकिन 2019 जो है ये सीधे मैंने वैल्यू लिख दिया होगा, ये देख लीजिए, ये 2019 सीधे सीधे वैल्यू लिखा हुआ है, तो वो फॉर्मूला थोड़ी है, वो तो वैल्यू है। तो जो वैल्यू है उसको उसने बताया वैल्यू है, जो फॉर्मूला है उसको उसने बताया फॉर्मूला है। अब यहीं के यहीं क्या करता हूं मैं, इसमें से ट्रू फॉल्स निकाल लेने के बाद, जान लेने के बाद कि ये फॉर्मूला है या वैल्यू है, अगला काम अब मैंने पास कर दिया यहां पे इक्वल टू इफ और यहां पास कर दीजिए isformula. क्या ये फॉर्मूला है? हाँ जी है, ट्रू है। और अगर ये फॉर्मूला हो तो एज इट इज मुझे फॉर्मूला दिखा दो। अगर वो फॉर्मूला उसके अंदर लगा हुआ हो तो उसके अंदर क्या फॉर्मूला लगा हुआ है वो मुझे दिखाओ, और अगर उसके अंदर फॉर्मूला नहीं है तो लिख के आ जाना चाहिए नॉट अ फॉर्मूला। तो यहां पे पास करेंगे, यदि ये बात सही हो, इफ isformula, अगर उसके अंदर सच में फॉर्मूला लगा हुआ है तो कॉमा यहां लगाने के बाद आप यहां पे यूज कर देंगे formulatext. ये फंक्शन होता है जो किसी फॉर्मूला को आज टेक्स्ट दिखा देता है। तो equal to if isformula, यदि वो फॉर्मूला है तो फॉर्मूला टेक्स्ट पास करो और उसके अंदर ये रेफरेंस पास करो, तो ये फॉर्मूला उठा लेगा एज इट इज, अगर फॉर्मूला वहां मिलेगा तो, और अदरवाइज नहीं हो तो, तो लिख दो नॉट अ फॉर्मूला। ऐसे देख रहे हैं, इफ isformula तो फॉर्मूला टेक्स्ट, नहीं तो नॉट अ फॉर्मूला। ये रहा आपके सामने। अगर उसके अंदर फॉर्मूला मिलेगा तो एज इट इज फॉर्मूला उठा लिया, और जहां उसको फॉर्मूला नहीं मिलेगा तो उसने बता दिया आपको नॉट अ फॉर्मूला। उसी तरीके से एक फंक्शन होता है islogical, नाम से ही जग जाहिर है islogical. क्या ये लॉजिकल है? तो सबसे पहले ये जान लेते हैं कि लॉजिकल कौन कौन सा होता है। क्या ये वन लॉजिकल है? आंसर है नो, वो तो वैल्यू है। ट्रू, क्या ये लॉजिकल है? बिल्कुल लॉजिकल है। ट्रू और फॉल्स क्या कहलाएगा? लॉजिकल। तो यहां पे पास करके देखिए इक्वल टू islogical, क्या ये लॉजिकल है? फॉल्स नहीं है जी, यहां से यहां तक। ट्रू कहां बताया उसने? फॉल्स, ये रहा आपका वन फॉल्स है, लेकिन ये ट्रू है क्योंकि वो लॉजिकल है। थ्री फिर फॉल्स है, फॉल्स तो फिर लॉजिकल है तो ट्रू बताएगा, और साथ के साथ फाइव और अमित, ये क्या है? फॉल्स होना चाहिए क्योंकि वो लॉजिकल नहीं है। इसका यूज एक्चुअल में आप लोगों को पता चलेगा, आगे टॉपिक आने वाला है हम लोगों का डेटा वैलिडेशन। डेटा वैलिडेशन में ये जितने फंक्शन अभी पढ़ा रहा हूं ना, islogical हो गया, इज नंबर हो गया, इज टेक्स्ट हो गया, इज फॉर्मूला हो गया, डेटा वैलिडेशन बहुत बढ़िया यूज। मैं इतने दूर में कंस्ट्रेंट लगाना चाहता हूं कि अगर लॉजिकल फॉर्मूला हो तो ही एंट्री लेने दो, अदरवाइज उसको एंट्री मत लेने दो। तो डेटा वैलिडेशन में मैं कंस्ट्रेंट पर लगा सकता हूं ना, equal to if islogical, अगर ये लॉजिकल है तो उसको एंट्री लेने दो, अदरवाइज उसको एंट्री मत लेने दो। ये जो जितने कॉन्सेप्ट अभी बता रहा हूं इनके द्वारा दर्शन होंगे, लेकिन किसी और फंक्शन के कॉन्कैटिनेशन के साथ दर्शन होंगे, अकेला किसी काम का नहीं है ये सब, ठीक है। जब ये किसी फंक्शन के साथ एसोसिएट करेंगे तो मजा आएगा, तब लगेगा अच्छा ये था इज नंबर, ये था ISLOGICAL, ये था इज इवन, ये था इज ऑड। बात समझ आ रही है? तो तब इसकी जो ये जो फंक्शन हमारे हैं इनका पावर बढ़ेगा किसी दूसरे के साथ एसोसिएशन होने। तो अभी हम लोग इन फॉर्मूला के बेसिक कॉन्सेप्ट को समझ रहे हैं। इंप्लीमेंटेशन की धीरे धीरे बारी जब दूसरे फंक्शन सीखेंगे उसके साथ एसोसिएट करने की बारी भी आएगी। अब आपसे मिलता हूं इसी इंफॉर्मेशन सीरीज के नेक्स्ट वीडियो में। सिर्फ वो इंफॉर्मेशन सीरीज का सबसे बेस्ट वीडियो में से एक नहीं होगा, वो पूरे Excel सीरीज के सबसे ज्यादा यूजफुल वीडियो में से एक होगा। तो वेट कीजिए, बस थोड़ा सा पेशेंस रखिए, बहुत जल्द मैं आप लोगों के लिए वो वीडियो लेके हाजिर होता हूं। Thank you.
हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो के पसंद आने पे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। एडवांस Excel, एसक्यूएल और अदर आईटी रिलेटेड टेक्नोलॉजी सीखने के लिए आप हमारे virtual classroom training session join कर सकते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you.